Well hi everyone, so Legal Studies का सिलेबस क्या है ये देख लीजिए आप, आपके सामने एक डॉक्यूमेंट मैं शेयर कर रहा हूँ। Legal Studies यानी आप अगर CUET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, let us say you are preparing for CUET, तो उसमें Legal Studies आपसे पूछेंगे, है ना। तो CUET का अपना सिलेबस भी है, लेकिन जो CBSE ने, अ, अपने डायरेक्टिव्स दिए हैं Legal Studies के इनकॉर्पोरेशन में, तो क्या सिलेबस है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और वही सिलेबस के बेसिस पे आपका जो CUET का पेपर है वो डिज़ाइन किया जाता है। तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा एक मैक्सिमम इन्होंने शेयर किया है, ignorantia juris neminem excusat, in plain ignorance of law is not an excuse. इस लैटिन मैक्सिम का यहाँ पे क्या सिग्निफिकेंस है? तो ये जो सिग-, ये जो लैटिन मैक्सिम है ये रोमन लॉ से निकल के आता है। In our common law, if every person of discretion is to know what law is, is an effort to teach law outside the remit of professional law school may have significant social benefits. So the idea, the intent of adding legal studies as a subject is कि आपको लॉ स्कूल के बियॉन्ड भी स्टूडेंट कम्युनिटी को अवेयर कराया जा सके कि क्या हमारा, अ, जो लॉ एंड ऑर्डर में जब हम लॉ की बात करते हैं तो व्हाट इट इज़, राइट। तो जो लॉ को ट्रेडिशनली यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया जाता था, लेकिन प्रोफेशनल लॉ स्कूल के बाहर जो है अगर आप लॉ पढ़ाते हो तो उसके अपने कुछ बेनिफिट्स होते हैं। तो ये इस बेसिस पे इन्होंने Legal Studies subject को रखा है, राइट। लेकिन लॉ को जब हम आउटसाइड द प्रोफेशनल स्फेयर पढ़ते हैं तो उसके दो अजम्पशंस हैं। पहला कि लॉ जो है अपने आप में बहुत वा-, वास्ट है, uh, it is very complicated to be taught in a non professional setting, because most of the time what happens is जब भी हम लॉ पढ़ रहे होते हैं, uh, in out of law school, तो हमें काफ़ी चीज़ों का अंडरस्टैंडिंग नहीं होता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आप कोर्ट में जाते हो जब किसी पर्टिकुलर रेमेडी के लिए, you seek a particular remedy, let's say आप चाहते हो कि आप अपने पड़ोसी को स्टॉप करना चाहते हो, you want a stay order, आपका पड़ोसी आपकी ज़मीन पे दीवार बनवा रहा है, खड़ा करवा रहा है, तो आप कोर्ट के सामने जाते हो कि आपको वो दीवार बनवाने से रुकना है, रुकवाना है पड़ोसी को। अब आपकी प्रेयर क्या रहने वाली है, आप क्या मांगने वाले हो कोर्ट से? तो आप कोर्ट से इंजंक्शन मांगने वाले हो। तो इंजंक्शन क्या होता है, कितने तरीके का होता है, टेम्प्रेरी होता है, परमानेंट होता है। लेकिन दीवार को कोर्ट से ये ऑर्डर दिलवाना है आपको कि वो दीवार जो है पड़ोसी आपकी ज़मीन पे ना बनाए, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप ये कोर्ट के सामने प्रूफ करें कि वो ज़मीन आपकी है। अब वो ज़मीन आपकी है, इसके लिए आपको दस्तावेज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। उस डॉक्यूमेंट्स में नाप तौल होता है, कितने, आ, कितने फीट चौड़ाई, कितने फीट लंबाई, और आपका फिर आपका मकान नंबर और आपका प्लॉट रजिस्टर्ड है कि नहीं है, प्रॉपर सेल डीड हुआ है कि नहीं हुआ है। तो वो टाइटल आपके पास है उस लैंड का कि नहीं है, ये तो बहुत लंबे समय में डिसाइड होगा। तब तक तो पड़ोसी दीवार बना भी चुका होगा, ज़मीन पे कब्जा भी कर चुका होगा। तो ऐसे केस में हम स्टे ऑर्डर के लिए बात करते हैं, जिसको हम कहते हैं, अ, इंटरिम इंजंक्शन। जब तक फाइनल ऑर्डर डिस्पोज ऑफ नहीं किया जा सक-, जाता है कि ये लैंड मेरा है कि नहीं है, तब तक आप एटलीस्ट पड़ोसी को ये तो बोल दीजिए कि जितनी दीवार बनवा दी वहीं पर रुके, या जब तक कोर्ट का आदेश नहीं आ जाता है तब तक वो दीवार ना बनाए। तो अपनी रेमेडी के बारे में हमें क्लैरिटी होना चाहिए। जब हम नॉन प्रोफेशनल सेटिंग में पढ़ते हैं लॉ को, तो हमें लगता है कि ज़मीन मेरी है, क्यों, कैसे नहीं मानेगा सामने वाला। फॉर एग्जाम्पल, अब ट्रैफिक पुलिस का वायलेशन है, है ना। अब ट्रैफिक पुलिस का वायलेशन में अगर आप, आपने ट्रैफिक का उल्लंघन किया है, ट्रैफिक पुलिसमैन ने आपकी फ़ोटो खींच के चालान बना दिया है, और आप ये आके कोर्ट के सामने कहो कि there are others also who are standing at that place और उनका चालान नहीं हुआ है, मेरा ही कर दिया गया है, तो that will not be considered to be a good excuse. लेकिन जब हम नॉन प्रोफेशनल सेटिंग में लॉ को पढ़ते हैं तो हमें लगता है कि क्यों नहीं वैलिड है भाई, सबको सज़ा नहीं दे रहे हो, मुझको सज़ा अकेले क्यों दे रहे हो, है ना। तो जो पकड़ में आ जाता है लॉ उसको सज़ा देता है। Law is oblivious to this fact कि और कितने कर रहे हैं, जिस जो हमारी नज़र में आए हम उन पर चालान बनाएंगे, हम सब पे बना सकते हैं, हम किसी एक पे बना सकते हैं, वो लॉ ने अथॉरिटी को अपना डिस्क्रिप्शन दे रखा है। तो ये नॉन प्रोफेशनल और प्रोफेशनल सेटिंग में जो लॉ को पढ़ने का डिफरेंस आता है वो ऐसा कुछ आता है, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि प्रोफेशनल ट्रेनर्स की कमी है। अब आपके स्कूल्स में जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं Legal Studies के, वो पॉलिटिकल साइंस से ग्रेजुएट हैं, वो लॉयर्स नहीं हैं। तो इसकी वजह से थोड़ा सा, अ, इनकरेक्ट एप्रिसिएशन और अंडरस्टैंडिंग ऑफ द लॉ हो जाता है। इसलिए मिस इन्फॉर्म्ड और इल इन्फॉर्म्ड, अ, एकेडमिशियन सोचते हैं कि उनको यू नो, अ, ए, बहुत एफर्ट डालना पड़ेगा तो वो पढ़ा ही नहीं पाते। लेकिन फिर भी with, with a very good objective हमारे यहाँ पे जो सिस्टम बनाया गया है, जो लॉ का पूरा बेसिस है, वो justice, equity and good conscience पे है। जस्टिस, इक्विटी और गुड कंसाइंस क्या है, ये तीन ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो कि कॉमन लॉ सिस्टम से निकल के आए हैं। तो ये याद रखना है आपको सबसे पहले कि हमारा जो पूरा सिस्टम है वो रोमन लॉ पे बेस्ड है, ठीक है, रोमन लॉ पे बेस्ड है। और हमने <clears throat> रोमन लॉ का एक नेचर है कॉमन लॉ, और मेन जो हम लोग फॉलो करते हैं हर जगह पे that is equity, justice and good conscience. All the more always we follow equity, justice and good conscience. Equity, justice and good conscience का मतलब ये है, इक्विटी का मतलब इक्वालिटी नहीं है, इक्विटी का मतलब है एक समानता, ठीक है। जस्टिस न्याय होगा, गुड कंसाइंस मतलब अच्छी सोच के साथ, ठीक है। उन सभी चीज़ों को आपको यहाँ पे बताते हैं। तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, तो बहुत इंपॉर्टेंट देखिए, सबसे पहले तो ये हमें पता चलना है <clears throat> और इसको हम आपके सामने लाइव क्लासेस की तरह लेक्चर बाय लेक्चर चलाने वाले हैं। तो ये प्रोग्राम जो है पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये प्रोग्राम हमारा पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको सिर्फ कॉपी और पेन लेके बैठना है, पेन एंड पेपर लेके बैठना है। आपको सिर्फ नोट्स बनाने हैं जो भी हम आपको लाइव क्लास में बताएंगे यहाँ पे। पर डे हमारे यहाँ पे आपके हमारे यूट्यूब चैनल lexprep में पर डे आपको हर लेक्चर की एक रिकॉर्डिंग आएगी जो कि लगभग एक से डेढ़ घंटे की हो सकती है, और आपको उसको टू एक्स की स्पीड पे देखना है और आपको उसको देख के अपने नोट्स कंप्लीट करने हैं। अब चाहे आप CLAT की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप प्रिपरेशन कर रहे हो अदर लॉ एंट्रेंस टेस्ट की, या किसी भी एग्जामिनेशन की, स्लैट की, वहाँ पे आपको ये वीडियो हेल्प करेगा। जिन भी बच्चों का ट्वेल्थ में Legal Studies ऑप्शनल है, जिन भी बच्चों का ट्वेल्थ में Legal Studies अगर ऑप्शनल है, तो आपको भी काफ़ी ज़्यादा सहायता होने वाली है इस पर्टिकुलर वीडियो से। तो देखिए हम क्या करने वाले हैं। सबसे पहले theory and nature of political institutions हम समझेंगे, सोर्सेज ऑफ लॉ और नेचर ऑफ लॉ को समझेंगे। ये आंसर राइटिंग में आपको हेल्प करेगा। इंडियन लीगल सिस्टम को किस तरीके से इवॉल्व किया गया है, ये हमारे थोड़ा कॉन्स्टिट्यूशन के हिस्ट्री से चला जाता है, कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री से आ जाता है, ये इंडियन पॉलिटी का भी पार्ट आ जाता है, तो that is very much important. Then civil और क्रिमिनल कोर्ट्स क्या होते हैं, उनका पूरा प्रोसेस क्या होता है, और फैमिली जस्टिस सिस्टम क्या है, तो ये हो जाता है हमारा पर्सनल लॉ से रिलेटेड। ठीक है, तो ये जो स्कोप्स हैं ये कवर होते हैं, ये पाँच यूनिट है। अब इन पाँच यूनिट में जो कंटेंट है, जब आप बात करते हैं theory and nature of political institutions की, तो आपको बताता है कि स्टेट और नेशन का जो कॉन्सेप्ट है, व्हाट इट मीन्स। फिर ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट, जो कि हम पॉलिटी और अपने सिविक्स में भी पढ़ते हुए आए हैं, उनको थोड़ा सा लीगल सेंस में आपको समझाने की कोशिश करेगा। सेपरेशन ऑफ पावर्स के बारे में आपको बताएगा, सेपरेशन ऑफ पावर कि इन तीन ऑर्गन्स का, कानून बनाने वालों का, लागू कराने वालों का और जुडिशरी का अपना अपना ना अलग-अलग रोल है। पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी और जुडिशल इंडिपेंडेंस, इसका क्या आशय है, इनका क्या सेंस है, हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट बड़ी है या पार्लियामेंट बड़ी है, इस तरह के सवाल अगर आप ग्यारहवीं बारहवीं में सुनते हैं तो आप अक्स-, अक्सर कह देते हैं कि उच्चतम न्यायालय, that is a Supreme Court, is having a primordial importance in comparison to the parliament. But that is not the case, because we have adopted a system entirely from United Kingdom, and in United Kingdom you will come to know that the parliament is a sovereign body. It's even greater than the Supreme Court. It's even greater, uh, you can say, uh, than the queen or king himself. So the parliament sovereignty is concept adopted from the UK system, but we have also adopted the independence of judiciary system, where judiciary is considered to be very important from America. So India has a blend of parliamentary sovereignty and judicial independence. So what are the dy-, dynamics of it? And that is where we come again back to the Constitution of India. So this is where we'll come to know the constitutional framework of India. So very conceptual clarity के लिए बहुत important है. Conceptual clarity के लिए ये important है. Plus you please understand this, whatever you are studying here is a very basic thing, but it is going to stick along with you for the rest of your life. You will study law in whichever institutions you go, you will study this concept, and there you will find that it is going to stick along with you. So conceptual clarity के लिए बहुत ज़रूरी है, and this will be the first of the first sessions, right? Then nature and the sources of law में हम legislation, कानून बनाने का क्या process है, actually क्या है, there are two process that we need to study. एक होता है law making, दूसरा होता है constitution को amend करना, है ना। दोनों काम कौन करता है? दोनों काम पार्लियामेंट करता है। Both task is done by the parliament itself. लेकिन पार्लियामेंट जब लॉ मेकिंग करती है तो इसको ऑर्डिनरी पावर्स के अंडर करती है, पार्लियामेंट जब लॉ बनाती है तो इसको ऑर्डिनरी पावर्स के अंदर बनाती है, लेकिन पार्लियामेंट जब कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करती है, है ना, पार्लियामेंट जब कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करती है तो इसको ऑर्डिनरी पावर नहीं कहते, इसको पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूएंट पावर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पार्लियामेंट की कॉन्स्टिट्यूएंट पावर कहा जाता है। So that is where you need to understand the process of law making, that what is the meaning of the word delegated legislation and subordinate legislation. अब डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, ये वर्ड जैसे ही आप पढ़ते हैं तो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का मतलब ये होता है कि आपने किसी को ये ताकत दे दी कि तुम भी लॉ बना सकते हो, ठीक है। और आपने सुना होगा कि प्रेसिडेंट, आपने सुना होगा कि प्रेसिडेंट और गवर्नर, कि हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट और गवर्नर दोनों एक इंटरिम लॉ बनाते हैं जिसको हम ऑर्डिनेंस कहते हैं, जो सिक्स मंथ्स के लिए वैलिड होता है। तो क्या ये डेलीगेटेड लेजिस्लेशन में आ जाएगा? बिकॉज इनके कानून बनाए गए कानून सिर्फ छः महीने के लिए वैलिड रहते हैं। पार्लियामेंट चाहे तो इनके बनाए गए ऑर्डिनेंस को खारिज कर सकती है, पार्लियामेंट चाहे तो इनके ऑर्डिनेंस को लॉ में भी कन्वर्ट कर सकती है। समझ रहे हैं बात को? तो क्या ये डेलीगेटेड लेजिस्लेशन है कि क्या ये सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन है? तो बहुत ही कॉन्सेप्चुअल जो स्कोप है वो यहाँ पे है। फिर आपको जजमेंट में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें पता चलती हैं अपने को कि, अ, जजमेंट के कितने कंपोनेंट्स होते हैं, ये स्टेयर डिसाइसिस क्या होता है, प्रेसिडेंट्स यानी जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ने पहले जो फैसला सुना दिया है क्या उसकी वैलिडिटी है, किस तरीके से जो प्रेसिडेंट्स होते हैं वो रेस जुडिकाटा के प्रिंसिपल से अलग होते हैं, ये कैसे, how are how is it different. तो जो डिफरेंस है, डिफरेंस है प्रेसिडेंट्स का, डिफरेंस जो है जुडिशियल प्रेसिडेंट्स का, डिफरेंस जो है रेस जुडिकाटा में, वो मैं आपको यहाँ पे बहुत डिटेल में समझाऊंगा। अथॉरिटेटिव सोर्सेज क्या होते हैं, कस्टम्स और लॉ रिफॉर्म्स, इसकी क्या रिक्वायरमेंट है। जैसे हमारे यहाँ पे कहते हैं कि जो हिंदू लॉ है, है ना, जो हिंदू लॉ है उसमें जो मैरिज और प्रॉपर्टी के कॉन्सेप्ट्स हैं, मैरिज और सक्सेशन जैसे कह लीजिए, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी का एक रूप है सक्सेशन, कि बाप की संपत्ति बेटे को मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो मैरिज और प्रॉपर्टी के कंटेक्स्ट में चीज़ें जो अडॉप्ट की गई हैं वो मनुस्मृति और धर्मशास्त्र से की गई हैं। तो मनुस्मृति और धर्मशास्त्र जो हैं ये तो हमारे यहाँ पे कस्टमरी लॉ में आते हैं, कस्टमरी लॉ। तो कस्टमरी लॉ को एक हिंदू मैरिज एक्ट और हिंदू सक्सेशन एक्ट में कन्वर्ट कर दिया गया है, तो इसीलिए कस्टम का भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन कस्टम को कोडिफाई कर दिया गया है आज़ादी के पहले ब्रिटिशर्स द्वारा, यानी जो कस्टम है उसको एक कानून रूल बुक की तरह लिख दिया गया है। तो that is what we need to understand in the nature and the sources of law. Very important, most confusing MCQs, most confusing MCQs जो होते हैं वो इसी एरिया से बनते हैं, मोस्ट कंफ्यूजिंग एमसीक्यूज से, ठीक है। Historical evolution of Indian legal system, now very very important.
You take any subject, I would say that this particular chapter of, uh, your legal studies is very important, where you study about ancient Indian law, English law, how Britishers were administering British India, what is the importance of Charter of 1861 and subsequent charters <clears throat> that came. Now, what were these charters? These charters were basically constitutions. These charters were nothing but constitutions of British India. British India को कैसे चलाना है उसके संविधान थे ये। And the biggest point is that these constitutions were not being made by Indian people. They were not being made by Indian Parliament. They were being made by United Kingdom के Parliament. UK's Parliament was creating them. अपनी मनमानी कर रहे थे, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ब्रिटिश इंडिया का संविधान जो था वो बना रहे थे। But these are the, these are the charters, these are the constitutions framed by British India that had framed a lot of high courts and the federal court, which now came to be known as the Supreme Court of India. These all are the courts that are established by the same charter acts. So very important it is. And after all, we come to the drafting of Indian Constitution and ancient Indian law in modern legal framework. So what is the uh, importance of customs that we have adopted in Indian Constitution and why Indian Constitution is called as a bag of borrowings? Very, very important historical evolution in Indian legal system. And I think this is going to be the lengthiest, uh, of the explanations. This is going to be the lengthiest because it takes a lot of time to make you understand the facts. Then civil and criminal court and process. Very important, but very basic, very fundamental, बहुत confusing नहीं है। Civil court का structure, civil process, criminal court का structure और criminal process है, investigation and prosecution, the differences and nuances of it, that is what we are going to study. Family justice system is also very easy, where we are going to study what are the family courts, what is the concept of marriage, divorce, children, domestic violence. Now, domestic violence is, is a part of criminal law. Domestic violence is a part of criminal law, and it becomes, uh, very important here because, uh, domestic violence is a part of criminal law. It becomes very important here for one simple reason. One simple reason that it becomes a ground for divorce. Domestic violence becomes a ground for divorce, right? So that is what we are going to study in the class 11th का legal studies, right? But class 11th का जो legal studies है वो basis है, वो basis है आपकी class 12th की पढ़ाई के। मतलब क्लास 12th का Legal Studies आता है CUET में, that's very true, लेकिन आप क्लास 11th के Legal Studies को पढ़े बिना आप क्लास 12th के Legal Studies से सेंस नहीं बना पाएंगे। क्यों? क्योंकि देखिए वो थोड़ा हायर ऑर्डर चला गया, वो अब judiciary, अब आपको judiciary में यही नहीं पता है कि independence of judiciary, constitutional supremacy, parliamentary sovereignty का क्या कॉन्सेप्ट है, common law, Roman law system क्या है, जुडिशियल प्रेसिडेंट्स क्या होते हैं, आपको जुडिशरी नहीं समझ में आएगा। टॉपिक्स इन लॉ में जब आप जाएँ तो उसमें आपको समझ में आएगा क्या क्या यूनिट्स हैं, और भी कई तरह के टॉपिक्स हैं। फिर ये एडवांस्ड चीज़ें हैं, arbitration, tribunals, alternate dispute resolution, ये एडवांस तरीका है लॉ में जो नया है। फिर उसके बाद human rights, legal profession, legal services, international context. तो ये सारी एडवांस चीज़ें हैं जो आप क्लास ट्वेल्थ में पढ़ते हैं। आप ये नहीं कह सकते, याद रखना, क्लास ट्वेल्थ का सिर्फ CUET में इंपॉर्टेंस है, दैट्स करेक्ट, बट अगर आप OLET की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों पढ़ना चाहिए। और यहाँ पे थोड़ी सी प्रिपरेशन हमारी थोड़ी सी रिगरस होती है, इसीलिए ये कोर्स को फ्री में बनाया गया है, इसीलिए ये जो वीडियोज़ हैं ये फ्री में रिलीज़ किए जा रहे हैं ताकि हर बच्चा देखे, हर बच्चा पढ़ पाए और आपको किताब खोलने की ज़रूरत ना पड़े। The entire idea is that you don't have to open the book, right? You don't have to open the book for this, आपको किताब खोलने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। अब इसी में आप देखेंगे जुडिशरी में क्या है, तो जुडिशरी में we are going to study the constitution of the judiciary, the roles and impartiality of the judges, the structure and the hierarchy of courts and legal officers in India, appointments, training, retirement, removal of judges and judicial review. So this can be studied when we are studying the constitution or when we are, you can say when you are studying the legal process. When you are studying the legal process, this can be clubbed together. Topics in law की बात करें, so you can see these are the advanced topics, uh, basic topics हैं basically, जिनके, जिनके ऊपर एडवांस्ड टॉपिक्स बनाए जाते हैं। भाई अगर आपको मर्केंटाइल लॉ समझना है, है ना, अगर आपको सेल्स ऑफ गुड एक्ट समझना है, सेल्स ऑफ गुड एक्ट समझना है, अगर आपको ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट समझना है, तो you have to understand the concept of property as well as the concept of torts. फिर आपको सिविल रॉन्ग जो है वो समझना है और आपको ये पता करना है कि यार सिविल रॉन्ग में कॉम्पनसेशन मिलता है, क्रिमिनल रॉन्ग में पनिशमेंट मिलती है, तो आपको टॉर्ट्स को समझना पड़ेगा and how it is different from crimes. और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ ऑल टुगेदर काफ़ी, अ, डिफरेंट होता है बिकॉज यहाँ पे सुशासन की बात होती है। सुशासन में क्या इंपॉर्टेंट है, करेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में क्या इंपॉर्टेंट है, करेक्ट गवर्नेंस का होना। करेक्ट गवर्नेंस कैसे होती है, कैसे होती है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से होती है। तो अगेन ये कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का एक हिस्सा माना जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ। आप ये भी कह सकते हैं कि, अ, administrative law is is that branch of the constitutional law where the constitution tells you that how the people, the subjects, the citizens are going to be governed by the state. Okay, arbitration में, अ, एडवर्सेरियल और इंक्विजिटोरियल सिस्टम होते हैं, जिसको हम कहते हैं कि एक अमेरिका का सिस्टम है, एक यूके का सिस्टम है। आपको बताया था मैंने कि इंडिया ने दोनों ही सिस्टम्स को, को हार्नेस किया है, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के साथ साथ हमने ये भी कहा है कि हमारे यहाँ पे जो जजेस होंगे, राइट, <clears throat> वो खुद में अधिवक्ता नहीं होंगे, वो खुद में एडवोकेट नहीं होंगे। जजेस uh, will be deciding the matter based on the evidences that will be produced before them by the advocates. Advocates are going to represent the interest of the clients. Judges can't be personally invested in a case. Whereas if we talk about America, that's not the case. In America, the judge can himself uh, ask the police to do a particular inquiry or do a particular investigation. The judge can also have a biasness towards one of the one of the parties because prima facie he can see that, that the party is innocent. Judge can also st- initiate an inquiry, है ना? Whereas in India, it, it is not really practiced. So what is the basic difference between adversarial and inquisitorial system? Adversary means one versus one. There are two advocates who are representing their cases before the judge. So that is adversarial system. Inquisitorial is where the justice system is such that it is already trying to, you know, indulge in the affairs, indulge in the matter and extract the truth. तो evidence को एडवर्सेरियल सिस्टम में रखना पड़ेगा कोर्ट के सामने, तब कोर्ट उस पर सलाह मशवरा कर पाएगा। सलाह मशवरा ये क्या, तब कोर्ट उसके बेसिस पे वर्डिक्ट दे पाएगा। और अगर आपने एविडेंस नहीं रखा तो आपका केस कमज़ोर है, आप जस्टिस में भी ना मिले, डिस्पाइट द फैक्ट कि आपने गलत नहीं कुछ किया है, है ना। एविडेंस का होना ज़रूरी है। इंक्विजिटोरियल में क्या है, लॉ जो है, जो जुडिशरी है, वो पर्सनली इंटरेस्टेड है, इन्वेस्टेड है, क्योंकि उसको जस्टिस करनी है, तो वो घुसेगा एकदम। एविडेंस नहीं होंगे तो ढूँढने के लिए बोलेगा, कलेक्ट करने के लिए बोलेगा। तो ये वाला सिस्टम होता है। उसके बाद आर्बिट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स, ऑम्बुड्समैन, बहुत एमसीक्यूज आते हैं ऑम्बुड्समैन से, very important, very trending it is. Then we have mediation and conciliation, Lok Adalat, Lokpal and Lokayukta. ये मैक्सिमम एमसीक्यू वाला एरिया है जहाँ से मैक्सिमम एमसीक्यूज जो होते हैं वो टफेस्ट होते हैं, क्योंकि there is too much facts, there is too much fact here and that is where this chapter becomes very important. ठीक है, तो हम इसको भी डिटेल में कवर करेंगे ऑब्वियसली, तो आपको पूरा पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। फिर ह्यूमन राइट्स इन इंडिया है, ये काफ़ी नया कॉन्सेप्ट है जहाँ पे ह्यूमन राइट्स के constitution, statutes, national human rights commission, state human right commission के बारे में हम पढ़ते हैं। बहुत ही ईजी यूनिट है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। फिर आप लीगल प्रोफेशन इन इंडिया के बारे में बात करें तो ये भी काफ़ी अच्छी और बेसिक यूनिट है, लेकिन काफ़ी बोरिंग होती है। ये जो यूनिट है ये काफ़ी बोरिंग होती है, स्टूडेंट्स इसको स्किप कर देते हैं और यहाँ से अगर एमसीक्यू आ जाता है तो फिर आप कर ही नहीं पाते, गलत कर देते हैं। तो इंडियन एडवोकेट्स एक्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं, राइट, बैरिस्टर, सॉलिसिटर और एडवोकेट्स में क्या डिफरेंस होता है। जैसे अगर कोई बोले कि आपसे कोई पूछे कि एडवोकेट और लॉयर में क्या डिफरेंस है, तो एडवोकेट वो होता है जिसके पास लाइसेंस होता है और लॉयर तो वो होता है जिसके पास लॉ की डिग्री होती है। तो डिग्री वाला ही बाद में जाके एडवोकेट बन जाता है, और एडवोकेट बनने के लिए ज़रूरी है कि आप पहले क्या हो, लॉयर हो। तो बैरिस्टर और सॉलिसिटर में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है।
और जजेस और लॉयर का क्या सिस्टम है। तो ये काफ़ी बोरिंग यूनिट होती है, इसको इंटरेस्टिंग बनाना पड़ता है, तो वहाँ पे आपको हमारे लेक्चर्स मदद करेंगे। लीगल सर्विसेज Boards और फंडिंग जो है ये भी काफ़ी सिंपल और ईजी यूनिट है, अगर आप इसको इग्नोर भी कर दें तो भी काम चल जाएगा क्योंकि यहाँ से एमसीक्यूज नहीं आते हैं। इंटरनेशनल कंटेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट, इसकी सेलियंस जो है साल दर साल इंपॉर्टेंस जो है वो बढ़ती हुई नज़र आएगी आपको। International law, sources, international institutions और international human rights, and that is where the syllabus end. So हमारे यहाँ पे जो लाइव क्लासेस होंगी, प्लीज़ आप lexprep को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको आपका पूरा Legal Studies फ्री में पढ़ना है। देखिए यही चीज़ आपको पढ़ाने के लिए कोचिंग आपसे चालीस हज़ार रुपये ले लेगी CUET के नाम पे, पचास हज़ार ले लेगी OLET के नाम पे। हम आपको ये सारा एक्सप्लेनेशन फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस नोट्स बनाने हैं। बस आपको जो नोट्स हम बनवा रहे हैं, जो क्लास में हम नोट्स बनवाएंगे आपको, उसको आपको एज इट इज़ लिखना है। थोड़ा सा आपको पेशेंस में काम करना है। टू एक्स की स्पीड पे, one point seven five x की स्पीड पे आपको वीडियो को पहले एक बार पूरा देखना है, फिर पेन और पेपर लेके बैठना है और फिर नोट मेकिंग करनी है। अगर आपने इतना कर लिया और आप पेशेंस के साथ हमारे Legal Studies के पूरे लेक्चर को देखते रहे तो trust me, lexprep is going to help you in such a way that आपको किसी और की बाद में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। And whatever you are going to learn in this videos, uh, that is going to stick along with you. So this is completely a free of cost initiative. Uh, again, this is free of cost. This is free of cost just to tell you that how interesting is legal in studies. How interesting is legal studies, and the way I will be teaching you is going to help you in your class 12th ka boards also. If you have taken the legal studies as optional, you can also recommend this particular channel to 11th standard kids जो कि legal studies को लेके आगे बढ़ रहे हैं. And also this will help you in your CLAT preparation, in your OLET preparation, because the fundas do not change, the basics do not change. So this free of cost initiative is going to benefit all of you. Kindly subscribe to the channel. If you have any other expectations, you can also put that in the comment box. I'll try to, uh, specifically deal with your, uh, you can say, uh, suggestions and your expectations. Uh, so that's this was Harsh Vardhan Tripathi signing off from today's session. I'll see you guys in the first class of a legal studies. I'll be starting with class 12th, then I'll be going to 11th. Wherever it is important, I'll try to club, uh, both the books together so that it becomes easier for you. Yes, the lectures are going to be very lengthy, one, one and a half hours. I'll be straight away teaching from the book. I'll be telling you important facts that you need to look into. So please stay patient. Please, uh, stay in the video and watch the video completely. I know that when I say it is free of cost, uh, आधा रिटेंशन तो वहीं ख़त्म हो जाता है, बिकॉज हमें सस्ती चीज़ों की, फ्री की चीज़ों की कदर नहीं होती है। लेकिन ज्ञान एक ऐसी चीज़ है, नॉलेज एक ऐसी चीज़ है जो मुफ्त में आए चाहे पैसा दे के आए, जहाँ से बढ़िया आए बटोरते हुए चलो। With that thought, I will sign off from today's video. I will see you guys in the next.